हेलो बच्चों बच्चों इस वीडियो में पैराबोला का एनसीईआरटी का क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे, जिसे स्क्रीन पर देख रहे हो, ये क्वेश्चन आपका पैराबोला का है, ठीक है, एनसीईआरटी का। तो क्वेश्चन डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा हम लोग पैराबोला के बारे में जान जाते हैं, एक इंट्रोडक्टरी पार्ट पैराबोला में, ठीक है। तो पैराबोला होता क्या है? तो पैराबोला हमारा जो है the set of all points in a plane that are equidistance from a fixed line and a fixed point, ठीक है। अब जैसे समझिए इस चीज़ को कि एक हमारा ये फिक्स्ड पॉइंट हो गया, इस फिक्स्ड पॉइंट को ही बोलते हैं फोकस बोला जाता है, और एक हमारा एक फिक्स्ड लाइन है, इस फिक्स्ड लाइन को बोला जाता है डायरेक्ट्रिक्स। क्या बोलते हैं इसको? डायरेक्ट्रिक्स बोला जाता है, ठीक है। ये लाइन और पॉइंट एक ही पर लाइन नहीं करना चाहिए, ये नहीं कि पॉइंट जो है लाइन पर लाई कर रहे और लाइन पॉइंट पर लाई करना, ऐसा नहीं। फिक्स्ड पॉइंट अलग होना चाहिए और डायरेक्ट्रिक्स अलग होना चाहिए प्लेन में। अब हमें उस जगह पर मैंने वो वो पॉइंट लेना है जहां से ये फोकस और डायरेक्ट्रिक्स की बीच की दूरी बीच की दूरी बराबर हो। अब उस सभी पॉइंट को जब हम मिलाएंगे तो उससे बनने वाला कर्व को क्या बोलते हैं? पैराबोला। तो ये इस तरह के नेचर में आ जाता है, इस तरह के साइमेट्रिक नेचर का होता है, ठीक है। देखो इस तरह के नेचर में बनता है ये। अब जैसे देखो मान लो कि ये हमने पॉइंट है पैराबोला पर, तो यहाँ से इसको थोड़ी सी ये ज़्यादा दूरी लग रहा है तो इसको थोड़ा सा, हाँ, ये देखो। अब यहाँ से, ठीक है, यहाँ से इस फोकस की दूरी और यहाँ से ये डायरेक्ट्रिक्स की दूरी इक्वल होना चाहिए, एकदम इक्वल ही होगा, तो इसको पैराबोला कहेंगे, ठीक है। तो क्या बोलेंगे इसको? पैराबोला। अब जैसे मान लो कि यहाँ पर आपने एक पॉइंट ले लिया, तो यहाँ से इसकी दूरी फोकस की और वहाँ से डायरेक्ट्रिक्स की दूरी, डायरेक्ट्रिक्स की दूरी कैसे निकालेंगे? परपेंडिकुलर ड्रॉ करके, ये दूरी ये दूरी इक्वल होना चाहिए, ठीक है। आप यहाँ ले लिए पॉइंट, तो यहाँ से ये देखिए इस फोकस की दूरी, यहाँ से ये डायरेक्ट्रिक्स की दूरी एकदम इक्वल होना चाहिए, ये और ये एकदम इक्वल होना चाहिए, ठीक है। तो ये ब्लैक जो हमने ड्रॉ किया है इसी को बोलते हैं पैराबोला, ओके। तो ये तो हमने समझ गया कि पैराबोला, ठीक है, क्या है। तो इस ब्लैक को हम लोग, ये ब्लैक वाला को बोलेंगे पैराबोला, ये हमारा पैराबोला है। पैराबोला जो होता है एक्सिस ऑफ पैराबोला से सिमेट्रिक होता है। अब एक्सिस ऑफ पैराबोला क्या होता है? एक्सिस ऑफ पैराबोला जो होता है एक लाइन होता है जो डायरेक्ट्रिक्स से परपेंडिकुलर हो और फोकस से क्रॉस करे। तो डायरेक्ट्रिक्स से परपेंडिकुलर हो, फोकस से क्रॉस करे, इसका मतलब ये देखो ये हमारा हो सकता है थोड़ा सा और, हेलो देखो ये, ये जो है क्या होगा, ये हमारा, ये क्या हो गया, ये एक्सिस ऑफ पैराबोला डायरेक्ट्रिक्स से परपेंडिकुलर है, ये हमारा डायरेक्ट्रिक्स से कैसा है जी, परपेंडिकुलर है और फोकस से पास कर रहा है, तो इसको बोलेंगे हम लोग एक्सिस ऑफ पैराबोला। ये हमारा क्या हो जाएगा, एक्सिस ऑफ पैराबोला, ठीक है। और ये एक्सिस ऑफ पैराबोला से कैसा होता है हमारा, साइमेट्रिक, जैसा ऊपर वैसा नीचे, जैसे हमारे ग्राफ एग्जैक्ट नहीं है, ठीक है ना, जैसा ऊपर वैसा नीचे होता है। ये एक्सिस ऑफ, अब देखो पैराबोला और एक्सिस ऑफ पैराबोला जहाँ इंटरसेक्ट करता है उसको क्या बोलते हैं, वर्टेक्स। क्या बोलते हैं उसको, उसको बोलते हैं वर्टेक्स। ओके, अब देखो वर्टेक्स से फोकस की दूरी और वर्टेक्स से डायरेक्ट्रिक्स की दूरी बराबर होगा, क्योंकि वर्टेक्स तो पैराबोला पर ही लाई करता है। ऐसे पैराबोला पर कोई भी पॉइंट से फोकस की दूरी और वहां से डायरेक्ट्रिक्स की दूरी इक्वल होता है। ओके, तो ये हुआ हमारा पैराबोला। अब इसके कुछ स्टैंडर्ड इक्वेशन हम लिख सकते हैं, ठीक है। अब जैसे देखो वाई स्क्वायर इक्वल टू हमारा जो फोर एक्स है, ये हमारा पैराबोला का स्टैंडर्ड इक्वेशन है। जब पैराबोला ओरिजिन से पास करता हो, पैराबोला किससे हो, ओरिजिन, माने उसका वर्टेक्स ओरिजिन हो और उसका एक्सिस ऑफ पैराबोला कोई एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस हो, तब इस तरह के इक्वेशन बनते हैं y square equal to four x या x square equal to four a y. Okay, अब जैसे ये हुआ तो इसके लिए हमारा जो ग्राफ का नेचर होता है इस तरह का होता है, जो आपको ध्यान में रखना होता है। जैसे ये एक्स हो गया, ये वाई है, ठीक है, तो हमारा पैराबोला क्या होगा, ये देखो, ये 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 हमारा पैराबोला हो जाएगा। अच्छा, इसका वर्टेक्स क्या हो गया जी, ओरिजिन, ठीक है, और इसका फोकस एक्स एक्सिस पर होगा और यहाँ से दूरी हम ए ले लिए तो फोकस का कोऑर्डिनेट कितना हो गया, ए कॉमा जीरो, तो डायरेक्ट्रिक्स का इक्वेशन उतना ही दूरी पर हो जाएगा। देखो ये भी हमारा ए, तो इसका इक्वेशन कितना हो जाएगा, x equal to minus a या x plus a equal to zero, ये हो गया। ये हमारा ये यही है y square equal to four x, y square equal to four x, इसका ग्राफ अगर माइनस में होगा तो ये चेंज हो जाएगा और ये डायरेक्ट इधर हो जाएगा, फोकस उधर चला जाएगा। अगर बात करें इसका तो इसके लिए देखो हमारा एक्सिस ऑफ पैराबोला क्या हो जाएगा, वाई एक्सिस, ठीक है, क्यों, क्योंकि वर्टेक्स जो है ओरिजिन है, ये देखो ये ये पैराबोला ऐसे बन जाएगा ऐसे, ठीक है। ये हमारा वर्टेक्स हो गया जीरो कॉमा जीरो। अब यहाँ पर ये आपका फोकस हो गया और यहाँ का दूरी कितना हो गया, जैसे जीरो कॉमा इसका कोऑर्डिनेट इस फोकस का, डायरेक्ट्रिक्स तुम्हारा इधर हो गया क्योंकि इसकी दूरी भी हमारा ए, और ये हो जाएगा y equal to minus a, तो y plus a equal to zero, और ये आपका पैराबोला। ओके बच्चों, इसका मतलब ये आपका हुआ, ठीक है। अब ये जरूरी नहीं है कि हमेशा हमारा सेंटर जो है, सॉरी वर्टेक्स जो है जीरो कॉमा जीरो ही हो। अगर आपका वर्टेक्स अल्फा कॉमा बीटा हो तो पैराबोला का इक्वेशन इसी स्टैंडर्ड फॉर्म से लिख सकते हैं क्या, y minus alpha square equal to four a x minus beta, sorry यहाँ पर बीटा हो जाएगा और यहाँ पर अल्फा हो जाएगा, ठीक है। तो ये उसके लिए है जब हमारा वर्टेक्स जो है वो अल्फा और बीटा हो, ठीक है। ये इसी पर है, इसी पर है देखो। तो ओके, हम पैराबोला के बारे में जान चुके हैं। अब आ जाते हैं क्वेश्चन पर बच्चों। अब बच्चों हम लोग ये क्वेश्चन पर आते हैं। तो ये देखिए बच्चों आपका ये एग्जाम्पल नंबर फाइव क्या बोल रहा है, बोल रहा है find the coordinate of the focus, axis of the equation of axis, the equation of the directrix and latus rectum of the parabola y square equal to eight x. तो हमारा क्या है, देखो जो हमारा इक्वेशन दिया है, तो इक्वेशन मतलब गिवन में जो पैराबोला दिया वो क्या है, गिवन में जो हमारा पैराबोला क्या है, तो पैराबोला इज क्या दिया है, y square equal to eight x, ठीक है। और पैराबोला का स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या हो जाएगा, तो y square equal four x, ठीक है। The standard equation of parabola y square equal to four a x. अब इसको वन मान लिए, इसको टू मान लिए। अब वन टू से मतलब कंपेयर करो, कंपेयरिंग इक्वेशन वन एंड टू, तो हमें क्या मिला, हमें मिला फोर ए बराबर एट, तो ए बराबर कितना हो गया टू। अब ए मिल गया, अब ए मिल गया तो हम निकाल सकते हैं सब चीज़। अब देखो ये इस स्टैंडर्ड फॉर्म पर y square equal to four a x है, इसका मतलब कि इसका फोकस किधर होगा जी, एक्स एक्सिस पर होगा और पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे होगा। तो यहाँ पर फोकस हमारा माने कोऑर्डिनेट उसका क्या हो जाएगा, ए कॉमा जीरो, तो कितना हो गया टू कॉमा जीरो। अच्छा वर्टेक्स तो ओरिजिन से पास करेगा। उसके बाद आगे हमारा, आगे क्या पूछ रहा है, एक्सिस। एक्सिस क्या होगा जी, तो इसका एक्सिस हमारा हो जाएगा x axis, axis of parabola, Axis of parabola is x axis, क्योंकि फोकस किस पर लाई कर रहा है, एक्स कोऑर्डिनेट पर लाई कर रहा है। आगे आगे क्या है, इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स, तो डायरेक्ट्रिक्स क्या होगा, तो यहाँ पर लिख लेंगे the equation of directrix, directrix से पूछ रहा, हाँ, the equation of the directrix क्या हो जाएगा, तो इक्वेशन ऑफ ए डायरेक्ट्रिक्स हमारा हो जाएगा x equal to minus a. तो देखो इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स इस केस में होगा था x equal to minus a, x a कितना है माइनस टू हो गया, यहाँ पर x plus two equal to zero लिख सकते हो। आगे बोलिए, देखिए ये आगे बोल रहा है लेटस रेक्टम, तो लेटस रेक्टम क्या हो जाएगा, length of latus rectum, length of latus rectum ये क्या होता है फोर ए, तो four into two equal to क्या हो गया एट। अगर इसका हम डायग्राम बनाएं तो देखो, अगर इस पैराबोला का हम डायग्राम बनाएंगे तो ऐसे आ जाएगा, ये हमारा एक्स एक्सिस है और ये हमारा वाई एक्सिस है। अब देखो ओरिजिन ही, वर्टेक्स हमारा ओरिजिन पर है, सॉरी वर्टेक्स ओरिजिन पर है, अच्छा फोकस हमारा एक्स एक्सिस पर है पॉजिटिव, तो ये इस तरह से बने, ये देखो यहाँ पर आपका ये फोकस आ गया जिसका कोऑर्डिनेट टू कॉमा जीरो, ये आपका वर्टेक्स हो गया जीरो कॉमा जीरो, डायरेक्ट्रिक्स हमारा इधर ऐसे हो जाएगा, ये दूरी भी हमारा टू और ये दूरी भी टू, तो डायरेक्ट्रिक्स का इक्वेशन क्या हो जाएगा x equal to minus two, तो x plus two equal to zero. अब लेटस रेक्टम जो होता है, लेंथ लेटस रेक्टम जो होता है वो फोकस से परपेंडिकुलर लाइन सेगमेंट होता है और फोकस से पास करता है। जैसे यहाँ पर देखो ये, ये, ये इसी को बोलते हैं क्या, लेटस रेक्टम, लेटस रेक्टम, और इसकी जो लेंथ होती है फोर ए होता है, मतलब यहाँ पर एट। ओके बच्चों, नेक्स्ट करते हैं अब। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है एनसीईआरटी का हमारा next question, find the equation of a parabola. हमें पैराबोला का इक्वेशन निकालना है, फोकस दिया हुआ है और डायरेक्ट्रिक्स दिया हुआ है, ठीक है। तो ये फोकस हमारा का, का टू कॉमा जीरो दिया, इसका मतलब फोकस कहाँ लाई कर रहा है, एक्स एक्सिस पर। तो जब फोकस एक्स एक्सिस पर लाई कर रहा है, इसका मतलब इक्वेशन एक्सिस ऑफ पैराबोला क्या हो जाएगा, एक्स एक्सिस। क्यों? क्योंकि एक्सिस ऑफ पैराबोला जो है वो फोकस से पास करता है, डायरेक्ट्रिक्स से परपेंडिकुलर होता है और फोकस से पास करता है। यहाँ पर देखिए डायरेक्ट्रिक्स का इक्वेशन दिया हुआ है, तो हमें यहाँ पर देखिए सॉल्यूशन गिवन में क्या दिया हुआ है, तो गिवन में दिया है फोकस, यहाँ पर हम लिख लीजिए फोकस कितना दिया है two comma zero, and directrix मतलब उसका इक्वेशन कितना दिया हुआ है, डायरेक्ट्रिक्स हमारा दिया हुआ है, ठीक है, डायरेक्ट्रिक्स दिया है x equal to minus two, ठीक है, तो फोकस और डायरेक्ट्रिक्स दिया हुआ है। ओके, इसको ये हमारा डायरेक्ट्रिक्स इज क्या दिया हुआ है x equal to minus two. Focus हमारा देख रहे हैं तो यहाँ पर लिखेंगे सिंस फोकस मतलब F, focus two comma zero lies on x axis, ठीक है, तो therefore, therefore the axis of parabola is along to x axis. Axis of parabola हमारा एक्स एक्सिस पर। अब देखो बच्चों यहाँ पर देखना है हमें axis of parabola x axis पर, तो ये एक्स एक्सिस के अलोंग सिमेट्रिक होगा। अच्छा, यहाँ देखिए फोकस हमारा क्या दिया हुआ है टू कॉमा जीरो, एफ क्या दिया है टू कॉमा जीरो, इसका मतलब ए कितना हो जाएगा ए बराबर ए बराबर टू, और डायरेक्ट्रिक्स भी तो वही दिया हुआ है, इसका मतलब ए बराबर टू हो गया। अब ए बराबर टू हो गया तो हम पैराबोला का इक्वेशन लिख लेंगे आसानी से। Now the equation, now the equation of parabola is y square equal to 4x, तो y square equal to 4 into 2x, तो y square equal to 8x, यही हो जाएगा, ठीक है। Hence the required equation of the parabola is y square equal to 8x. Okay बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब ये बच्चों देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है और ये एग्जांपल नंबर सेवन है। बोल रहा है find the equation of parabola with vertex at zero zero मतलब origin and focus zero comma two. अब देखो फोकस हमारा जीरो कॉमा टू है और ये वर्टेक्स हमारा जीरो जीरो मतलब ओरिजिन, तो फोकस जो है एक्सिस ऑफ पैराबोला पर लाई करता है। अब जीरो कॉमा टू से पता चल रहा है कि हमारा फोकस वाई एक्सिस पर है, मतलब axis of parabola Y axis है। तो यहाँ पर हम डायरेक्ट लिख सकते हैं अब कि यहाँ पर सिंस, ठीक है ना, हमारा फोकस जो है zero comma two lies on Y axis, क्या है जी, वाई एक्सिस। तो therefore, therefore axis, therefore the axis of the parabola is along to y axis, along to y axis। और देखिए तो फोकस क्या दिया हुआ है, फोकस हमारा दिया है जीरो कॉमा टू, इसका मतलब क्या कि a बराबर कितना हो जाएगा टू। फोकस क्या होता है जीरो कॉमा ए, ठीक है ना, और यहाँ पर हमारा एक पैराबोला का एक्सिस जो है वाई एक्सिस के अलोंग है और, और वर्टेक्स हमारा ओरिजिन ही है, ठीक है, एंड हमारा वर्टेक्स क्या है जी जीरो कॉमा जीरो, मतलब ओरिजिन है। इसका मतलब द इक्वेशन ऑफ पैराबोला क्या हो जाएगा, the equation of the parabola इस क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x square equal to four a y. तो यहाँ से देखो x square four into two a y, तो x square equal to eight y, यही होगा आंसर। यहाँ पर लिख सकते हैं hence the required equation of the parabola is x square equal to eight, eight y. Okay बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देख लीजिए बच्चों, ये आपका क्वेश्चन एग्जाम्पल नंबर एट है एनसीईआरटी का। क्या बोल रहा है ये क्वेश्चन, बोल रहा है कि find the equation of parabola which is symmetric about y axis and passes through the point two comma minus three. अब देखो हमें एक पैराबोला का इक्वेशन निकालना है जो वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक है और वो टू कॉमा माइनस थ्री से पास कर रहा है। अब देखो पैराबोला हमारा वाई एक्सिस के सिमेट्रिक है, इसका मतलब क्या कि वाई एक्सिस हमारा एक्सिस ऑफ पैराबोला हुआ, वाई एक्सिस हमारा एक्सिस ऑफ पैराबोला हुआ, क्योंकि एक्सिस ऑफ पैराबोला से ही वो सिमेट्रिक होता है, ठीक है। पैराबोला तो वही है, जैसे मान लीजिए कि ये कोई आपका ये एक्सिस ऑफ पैराबोला है, तो पैराबोला तो हमें इसी के अबाउट सिमेट्रिक होगा क्योंकि ये वर्टेक्स, तो अगर वाई एक्सिस है सिमेट्रिक, पैराबोला हमारा वाई एक्सिस के सिमेट्रिक है, तो वाई एक्सिस हमारा एक्सिस ऑफ पैराबोला हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर देखो solution, since the parabola is symmetric about the y-axis, therefore the axis of the parabola is along to is along to y-axis. अब एक्सिस ऑफ पैराबोला हमारा y axis हो गया, मतलब फोकस क्या होगा, y axis पर लाई करेगा। फोकस हमारा क्या होगा, y axis पर, मतलब focus lie on y axis. इसका मतलब हमारा फोकस क्या हो गया, फोकस हमारा जीरो कॉमा ए हो गया, फोकस हमारा जीरो कॉमा ए हो गया। तो हमारा equation of the equation of parabola क्या हो गया, the equation of the parabola is y square equal to, sorry यहाँ पर हो जाएगा x square equal to four a y, ये ना, क्योंकि हमारा तो ये हो गया पैरा, अगर एक्सिस ऑफ पैराबोला हो गया, इसका ग्राफ बनाएंगे तो ठीक है, तो ये देखो ऐसे, ये यही बोल रहा है ऐसे, तो फोकस हमारा क्या होगा, इधर होगा। ओके, तो ये हमारा zero comma zero comma a होगा तो डायरेक्ट्रिक्स इधर होगा, और ये क्या हो जाएगा x square equal to four a y. Okay, तो यही है the equation of the parabola is x square equal to four a y, standard equation. चलिए इसको हम मान लेते हैं वन। अब हमें ए निकालना होगा तो कैसे निकालेंगे, तो क्वेश्चन में दिया हुआ है सिंस हमारा पैराबोला जो है, parabola one passes through the point two comma minus three, two comma minus three. इसका मतलब क्या होगा, x बराबर टू हो गया और y बराबर थ्री, तो ये फोर और ये कितना हो जाएगा माइनस ट्वेल्व ए। ठीक है, अब यहाँ से हमारा ए का वैल्यू हम आसानी से निकाल सकते हैं, यहाँ से हम ए का वैल्यू आसानी से निकाल सकते हैं। अब ए का वैल्यू निकाल कर हम यहाँ पर रख देंगे, सिंपल सी बात। ये कैंसिल हो गया तो ये वन बराबर माइनस थ्री ए, तो ए बराबर कितना है माइनस वन अपॉन थ्री। अब वैल्यू पुट करते हैं, putting a equal to minus one upon three in equation one, we get, तो कितना आया देखो y square equal to four a x है, y square equal to four minus one upon three x, solve करोगे तो कितना आ जाएगा three y square minus four x. नहीं उल्टा लिख दिए क्या, एक्स स्क्वायर है ना यहाँ पर, ये एक्स स्क्वायर, यहाँ पर ये वाई, यहाँ पर एक्स स्क्वायर है ना, तो ये कितना हो जाएगा three x square equal to minus four y. यही आपका इक्वेशन हो गया। ओके बच्चों, तो रिक्वायर्ड इक्वेशन हमारा क्या आ जाएगा, थ्री लिख लेंगे, hence the required equation of the parabola is 3x square equal to minus 4y. Okay बच्चों।